जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता MTTV India.
Sadguru Designer Wedding Collection, handpicked fabrics and premium brands. Sadguru Store, Nagina Bagh, Ajmer.
आज बात उस चेतावनी की जो ट्राई ने दूरसंचार कंपनियों को जारी की है। दरअसल साल 2016 में रिलायंस जियो के भारतीय टेलीकॉम बाजार में उतरने के बाद अधिकतर कंपनियों को डेटा सेवाओं के साथ मुफ्त वॉइस कॉल की सेवा देना शुरू करना पड़ा था, क्योंकि ऐसी सेवा देने से ही जियो ने अपनी शुरुआत की थी। लेकिन जियो की सेवा से बाकी कंपनियों की आय बेहद प्रभावित हुई, क्योंकि सभी कंपनियों को उनकी आय का एक बड़ा हिस्सा कॉल शुल्क से ही आता था और अब इसकी भरपाई कंपनियां अन्य तरह से शुल्क लेकर कर रही है। दूरसंचार कंपनियों के कॉल कटने या खराब सेवाओं के बदले में मुफ्त वॉइस कॉल की बात पर दूरसंचार नियामक ट्राई के चेयरमैन ने कहा कि कॉल ड्रॉप का मुद्दा ट्राई के एजेंडे में बना रहेगा। कॉल ड्रॉप को लेकर भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण ट्राई के कंपनियों पर जुर्माने के प्रावधान को उच्चतम न्यायालय में सफलतापूर्वक चुनौती दी गई, लेकिन वह सेवा गुणवत्ता बेहतर करने की दिशा में काम करता रहेगा। शर्मा के अनुसार अधिकतर कंपनियां मुफ्त वॉइस कॉल की सुविधा दे रही है। ऐसे में एक बड़ी बहस है कि यदि कुछ मुफ्त में दिया जा रहा है तो ट्राई उस पर कितना दंड लगा सकता है, क्योंकि कंपनियों को उससे कुछ मिल तो रहा नहीं, लेकिन यह सही नहीं है क्योंकि वह अनिवार्य रूप से उसकी लागत अन्य सेवाओं से निकाल रही है। शर्मा के अनुसार कॉल ड्रॉप की समस्या से वह अवगत है और उम्मीद करते हैं कि समय के साथ सेवा गुणवत्ता बेहतर हो जाएगी। ट्राई के अधिकारी सड़कों, रेलगाड़ियों और अन्य व्यस्त स्थानों पर मानक परीक्षण करते रहते हैं। यदि किसी सेवा प्रदाता की सेवा गुणवत्ता खराब पाई जाती है तो उसे दंडित भी किया जाता है। शर्मा ने इस दौरान लोगों से आग्रह किया कि वह दूरसंचार टावर लगवाने के लिए आगे आएं, क्योंकि इससे स्वास्थ्य को कोई हानि नहीं होती। उन्होंने कहा कि सुदूरतम इलाकों में दूरसंचार सेवाएं पहुंचाने के लिए टावर खड़े किए जाने जरूरी है। इससे लोगों को उनकी ऊंची-ऊंची मंजिलों की सोसाइटियों में भी बेहतर नेटवर्क सुनिश्चित हो पाएगा। आगा-, आगामी प्रौद्योगिकी 5G के बारे में शर्मा ने कहा कि इसका बुनियादी ढांचा खड़ा करने के लिए निवेश की अत्यंत आवश्यकता है। देश में मोबाइल नेटवर्क पर बहुत बड़ा निर्भरता है और हमें वायर के माध्यम से इंटरनेट और पहुंचाने की जरूरत है। इस सम्मेलन का आयोजन विदेश मंत्रालय और पुणे अंतर्राष्ट्रीय केंद्र के सहयोग से किया गया था। आपको बता दें कि शर्मा का यह बयान ऐसे समय में आया है जब देश भर में दूरसंचार उपभोक्ता कॉल ड्रॉप से अत्यंत परेशान है। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो MTTV INDIA के पेज को फॉलो करें और अगर ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो वहां सब्सक्राइब करें। वीडियो जर्नलिस्ट राजवीर सिंह के साथ मैं ललित खत्री।